ओम बिल्ला दूसरी बार लोगसभा की अध्यक्ष चुन लिये गए हैं लोगसभा स्पीकर चुने जाने के बाद पीम नरेंद्र मोधी और लोगसभा में नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी नए स्पीकर ओम बिर्ला को बढ़ाई देने पहुचे पीम मोदी ने ओम बिर्ला से हाथ मिला कर उन्हें बढ़ाई दी राहुल गांधी ने भी ओम बिर्ला को बढ़ाई दी और इस दोरान राहुल गांधी ने पीम मोदी से भी हाथ मिलाया उसके बाद पियम मोदी और राहुल गांधी ओंबिडला को असंदी तक छोड़ने आये हाला कि कल कॉंग्रिस ने डिप्टी स्पीकर पत की बांग की थी इसका जवाब नहीं मिलने पर विपक्ष ने स्पीकर के लिए अपना प्रत्याशी उतारा था के सुरेश इंडिया गटबंदन की तरफ से लोगसभा स्पीकर के उमिधवार थे के इंदुसरकार की ओर से विपक्षिदनों के साथ सामाती बनाने की कोशिस की गई लेकिन बात नहीं बनी तो के सुरेश को विपक्ष ने अपना उमिधवार बना दिया पीम मोदी नहीं लोगसभा धक्ष के तोर पर उमिधवार के नाम का प्रस्ताव रखा वही विपक्ष की ओर से केरल के कॉंग्रेस सांसत के सुरेश के नाम का प्रस्ताव रखा गया ओम बिल्ला के निर्वाशन के बाद पियम ने कहा ओम बिल्ला कानुभब देश के काम आएगा को और इस पूरे सदन को मेरी तरफ से मैं बहुत बहुत बढ़ाई देए ओंधर अध्रिक जी जी मेरी करस्य आपको शुपकामना हैं मैं लेकिन इस पूरे सदन के तरफ से भी आपको अनेक उनेक शुपकामना है अम्रत काल के इस महत्वप्र कालखंड में दूसरी बार इस पद पर विराजमान होना बहुत बड़ा दाईत्व आपको मिला है और आपका पांच वर्स का अनुभव और आपके साथ हम लोगों का पांच साल का अनुभव हम सब का विश्वास है कि आप आने वाले पांच साल हम सब का मारदर्शन भी करेंगे और देश की आशा आपके च्छाय पूर्ण करने के लिए ये सदन अपना दाईत्व को निभाने में आपकी बहुत बड़ी भूमी का रहीगी ओम बिल्ला की लोकसभा स्पीकर निर्वाचित होने पर राहूल गांधी ने भी उन्हें बढ़ाई दी और उन्होंने कहा कि उन्हें उम्मीद है कि ये विपक्ष की आवास दवाई नहीं जाएगी राहूल गांधी ने कहा कि सरकार के पास पॉलिटिकल पावर ज्यादा है लेकिन विपक्ष भी भारत का प्रतिन धित्व करता है हमें भरोसा है कि आप हमें आवाज उठाने देंगे और हमारी आवाज दबाएंगे नहीं आपको यांद दिला दें कि 17 वी लोगसभा में ओमबिर्ला के पहले कारेकाल में ही राहूल गांधी की संसत सदस्यता छीन ली गई थी और उन्हें अपना सरकारी घर भी खाले करना पड़ा था सत्रवी लोक सभा में ओम्बिल्ला के कारेकाल के दोरान ही टीमसी सांसद महुआ मुइत्रा को भी संसद से निश्कासुत किया गया था साथी बड़ी संख्या में विपक्षी दलों के सांसदों को सस्पेंड किया गया इसे लेकर लंबे समय तक विबाद भी चला था ओम्बिल्ला के सियासी चढ़ाओं की बात करें तो साल 2003 में ओम्बिल्ला कोटा से पहली बार विधान सभाद चुनाब लड़े और जीत भी गए 2008 और 2013 के विधान सभाद चुनाब में उन्होंने जीत हासिल की 2014 में वे पहली बार लोकसभाद चुनाव लड़े और विजई भी हुए तब से लेकर 2019 और 2024 में भी वे लगातार कोटा सीर से सांसत चुने गए हैं ओमबिला कोटा शहर में आयाईटी की स्थापना के लिए बड़े स्तर पर जनांदोलन चलाने के लिए भी याद किये जाते हैं 2019 में जब बीजेपी ने उन्हें स्पीकर पद के लिए अपना उमिद्वार बनाया तो हर कोई हैरान रह गया लंबा संसदी अनुभव नो होने के बाद भी उमबिला ने जिस तरह से सदन को चलाया उसकी काफी तारीफ हुई उनके ही कारेकाल में अनुछे 370 खत्म हुआ नागरिक्ता संशोधन कानून यानी CAA भी लागू हुआ तीन आप्राधिक कानून लागू होने समेत अनेक अहम विधाई कामकाज भी उनके कारेकाल में हुए केंद्र में तीसरी बार NDA की सरकार बनने के बाद से ही शुरू से ही लोगसभा स्पीकर बनने की रीस में बिला सबसे आगे मारे जा रहे थे शुर्स नित्रित्व का करीबी होने की वज़े से इस वे इस दौड में सबसे आगे थे ओम बिला के दोवारा लोगसभा स्पीकर बनने की संभावना भी इसलिए अधिक थी क्योंकि मोदी काबिनेट में कई चेहरे फिर से रिपीट किये गए थे ओम बिला को फिर से लोगसभा स्पीकर बनाये जाने के पीछे कई कारण गिनाये जा रहे हैं दरसल मोदी सरकार के पिछले कारेकाल में भी बिला स्पीकर रहे और उनका यह कारेकाल बेहतरीन माना जाता है ओम बिर्ला शालीन और मृदभाशी राजनेताओं में गिने जाते हैं, यही बज़ा है कि बिर्ला के सभी दलों और नेताओं से बहतर संबंध बताय जाते हैं, वहीं दोवारा लोकसभाध्यक्ष बनकर ओम बिर्ला ने एक रिकॉर्ड भी बनाया है, वे दूसरी बार स्पीक मजबूत है और सुचारों रूप से सदन चलाना उनके लिए किसी चुनौती से कम भी नहीं। टाइम्सनाव नमभारत डिजिटल की रिपोर्ट